आप देख रहे हैं अपदेट मीडिया 24x7 नियूस चैनल अपदेट मीडिया के समस्त परिवार की तरफ से आप सभी को दीपा वली की धेर सारी शुप काम लाए माना जाता है कि अपर्व भगवान श्रीराम के लंका पती रावन पर विज़े हासिल करने और 14 साल का वनवास कुरा कर घर लोटने की खुशी में मनाया जाता है माना जाता है कि जब भगवान श्रीराम देवी सीता और लक्षमन के साथ आयोध्या लोटे थे तो लोगों ने दीप जला कर उनका स्वागत किया था इसलिए हर साल इस दिन घरों में दिये जलाये जाते हैं और पटाके भी पोड़े जाते हैं कुछ पंक्तियां आप सब के लिए दिवाली के उपलक्ष में कहना चाहती हूँ कि दीप से दीप जले तो हो दिवाली, उदास चेहरे खिले तो हो दिवाली, बाहर की सफाई हो चुकी बहुत, दिल से दिल मिले तो हो दिवाली हर दिया आपकी दहलीस पर ज़ले हर फूल आपके आंगर में खिले आपका सफर हो इतना हसी कि हर खुशी आपके साथ चले एक बार फिर से आप सभी को Update Media 24x7 के परिवार की तरफ से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुप कामना है और साथ ही राम आएंगे तो अंग ना सजाओंगी दीप जला के दिवाली मैं मनाओंगी मेरे जनम के सारे पाप मिट जाएंगे ग्राम पिंजरी नामरी ब्लॉग लोथा चनपत अलीगर प्रिधान आशा देवी की ओर से समस्त गाउवासियों नगरवासियों और देशवासियों को धंते दीपावली भईया दूज और चटपूजा की बहुत बहुत शुप कामना है स्वक्ष भारत का मुख्य उद्देश भारत को साफ बनाना है लोगों में जाग रुकता लाना कि जैसे वे अपने घर को साफ रखते हैं ठीक उसी तरह देश को भी साफ रखना चाहिए क्योंकि हमारा देश ही हमारी पहचान है चाहे हम अपने घर को कितना भी चमका लें जब तक देश नहीं चमकेगा हमारी पहचान वही रहेगी इसलिए देश को अपना घर समझे और उसकी सफाई में सदयव अपना योगदान देते रहें क्योंकि स्वक्ष रहेगा भारत तभी तो स्वस्थ रहेगा भारत और इधर बरसाथ का मौसम आते ही डेंगू का खत्रा बढ़ जाता है ये एक मच्छर जनित वाइरल बिमारी है एडीज नामक मच्छर के काटने से लोग इस रोक से ग्रस्थ हो जाते हैं बदा दे कि मच्छ दिन बीतने के बाद ही इसके लक्षन दिखाई देना सुरू होते हैं और इसके लक्षन के शुरुबात में मरीजों को सिर में तेज दर्द हो सकता है मसल पेन और जोडों में दर्द से भी लोग परिशान हो सकते हैं इसके अलावा तेज बुखार शरी में ठन लगने जैसी कपकपाहट ज्यादा पसीना आना कमजोरी ठकान धोख में कमी मसूरों से खून आना और उल्टी भी डेंगू का संकेत हो सकता है इसलिए डेंगू से बचाफ करें और अपने आपको स्वक्ष रखें जोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को शेयर करना बिलकुल भी न भूलें मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और खुश रहिए सब्सक्राइब करें अपना